हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे भिंडी की सब्ज़ी। तो उसके लिए मैं क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए, तो भिंडी को मैंने धुल के कट कर लिया है। गरम मसाला, एवरेस्ट मसाला, कुछ खड़े मसाले लिए हैं, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, तेज़पत्ता, हरी धनिया, प्याज, अदरक, लहसुन मिर्ची का पेस्ट। चल रहे हैं फ्रेंड्स इसको बनाने। तो तेल गरम हो गया है। तो सबसे पहले हम भिंडी को फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम मैंने हाई पे किया है, इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो भिंडी बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है, इसको अब निकाल लेंगे हम। तो इसके बाद हम खड़े मसाले डालेंगे। तो खड़े मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें हम प्याज डालेंगे। प्याज को फ्रेंड्स मैंने कद्दूकस कर लिया है, आप इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। और प्याज को अच्छे से पका लेंगे। तो इसी पॉइंट पे हम अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट डालेंगे और इसको भी अच्छे से हम पका लेंगे। तो इसके बाद इसमें हम हल्दी का पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी शिमला पाउडर। और इसको भी अच्छे से हम भून लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। जिन फ्रेंड्स ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो इसके बाद इसमें हम एवरेस्ट मसाला डालेंगे। तो फ्रेंड्स, जिस हिसाब से सब्जी की क्वांटिटी हो उसी हिसाब से आप मसाला डालें। यहाँ पे मैंने डेढ़ स्पून मसाला डाला है। मसाला को भी अच्छे से हम पका लेंगे।
और इसके बाद इसमें हम खड़ा मसाला, जिसको रोस्ट करके मैंने पीस लिया था, इसको भी हम डेढ़ स्पून डालेंगे और इसको भी अच्छे से हम पका लेंगे। तो मसाला बहुत अच्छे से पक गया है। अब इसमें हम भिंडी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा ही डालेंगे। और इसके बाद इसमें हम नमक डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, सब्ज़ी पकने के बाद बहुत परफेक्ट हमारी ग्रेवी रहेगी। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और इसको मिक्स करके हम ढक देंगे। एक उबाल आ जाए, उसके बाद गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और धीमी आंच में इसको हम 10 मिनट के लिए पका लेंगे। और बीच बीच में इसको हम चेक करते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से हमारी भिंडी की सब्ज़ी बन गई है। अब इसमें हम थोड़ी सी हरी धनिया, जिसको धुल के काट लिया था, उसको डालेंगे। तो बहुत परफेक्ट हमारी ग्रेवी है। अब इसको हम एक बाउल में सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही delicious हमारी भिंडी की मसालेदार सब्ज़ी बनी हुई है। आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएँ आपको भिंडी की सब्ज़ी कैसी लगी।